हैलो, कैसे हो आप सब, मेरे पास मेसेज आ रहे हैं मेम, सर्दियों का मौसम शुरू हो चुका है हमारे बाल काफी जादा ड्राइ हो रहे हैं ड्रैंट्रफ हो रहे हैं और उसमें बिल्कुल भी चमक नहीं है हम ऐसा कौन सा घरेलू उपाए करें जिससे हमारे बाल काफी जादा अच्छे हो जाएं हमारे बालों में शाइनिंग आ जाएं हमारे बाल उसे डेंटरफ चली जाएं और हमारे बाल अच्छी तरीके से ग्रोध करें तो मैं आज इसी पर ही वीडियो लेकर आई हूँ तो वीडियो शुरू करने से पहले आप पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बल आइकन को ज़रूर दबा दिजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं लोंगे यहाँ पर अलोविरा जेल आप मार्केट का अलोविरा जेल भी यूज कर सकते हैं या फिर घर की जो लीफ होती है उसका भी अलोविरा जेल यूज कर सकते हैं आपको यह अलोविरा जेल अपने बालों के हिसाब से ही लेना है यहां मैंने एक चम्मच अलोवीरा जल लिया है और अब मैं ले रही हूँ कैस्टोर आईल एक चम्मच ही लूँगे मैं इसमें कैस्टोर आईल तीसरी चीज मुझे डालनी है इसमें रोज वाटर अगर मैंने यहां पर एलोवीरा जल एक चम्मच लिया है तो कैस्टोर आईल भी एक चम्मच लिया है मैं इसमें रोज वाटर भी एक चम्मच ही डालूंगी अगर एलोवीरा जल मेरा दो चम्मच होता तो इस इन सब की कॉंटिटी भी बढ़ जाती दो दो चम्मच हो जाती है और अब आखरी में डालना है हमें इसमें लैमन मैं इसमें पूरा हाफ लैमन का यूज़ करूँगी इसके हम ये बीजे निकाल लेंगे और अब मैं पूरा हाफ लैमन इसमें निचोड़ दूँगी अब इसे अच्छे से मिक्स करना है अल्मोस्ट सारी चीजे मिक्स हो चुकी है अब हमें इसे अपनी बालों में लगाना है और लगाना कैसे है मैं आपको बता दूँ आपकी हेर में बिल्कुल भी तेल नहीं होना चाहिए अगर आपके हेर में तेल लगा हुआ है तो आप पहले अपने हेर वाश कर लिजे और उस तेल को निकाल लीजे और जब आपके बाल सूख जाए तो आपको करना क्या है फिंगर की मदद से आपको अपनी बालों की जड़ों में इस तरीके से लगाना है और अच्छे से मसाज करनी है इस तरीके से और जब आपकी हेड में अच्छी तरीके से लग जाए तो आप जो इस्तमाल करेंगे या फिर हफते में तीन दिन इस्तमाल करेंगे आपके जो सिर की डेंडरफ है वह बहुत जल दूर हो जाएगी आपके बाल अच्छे से ग्रोध करने लगेंगे उलजेंगे नहीं और आपके बालों में काफी अच्छी चमका जाएगी आप इसे हफते में ती तो friends, ये थी मेरी आज की वीडियो, अगर मेरी वीडियो पसंद आयो, तो like, share करना मत भूलेगा, और मेरे चैनल को subscribe करना मत भूलेगा.